बच्चों को खिलाना बहुत ही कठिन कार्य है, खासकर सब्जियाँ। आज हम कुछ अलग तरीके से सब्जियों का उपयोग करेंगे। यहाँ पर मैं 250 ग्राम शिमला मिर्च छोटे भागों में काट कर ली हूँ। इन्हें मिक्सी जार में डालकर पीस लेंगे। पीसने के लिए पानी नहीं डालना होगा। अब हम इसे छान कर अलग कर लेंगे। और पत्ता गोभी, गाजर को भी ग्रेट कर कर ली हूँ। अब इन सब्जियों को हम कढ़ाई में पका लेंगे। एक चम्मच तेल डालकर एक चौथाई चम्मच जीरा, एक कटी हुई हरी मिर्च। आप अपने अनुसार कम या ज़्यादा मिर्ची कर सकते हैं। अब सब्जियों को डालकर थोड़ा चला लेंगे। आपके पास जो भी सब्जियाँ अवेलेबल हो उनका इस्तेमाल कर सकते हैं। स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे और अच्छी तरह से मिला लेंगे। इसे इसी तरह से पकने देंगे, ढकना नहीं होगा। यहाँ पर एक बर्तन में डेढ़ कप आटा ली हूँ, स्वाद के अनुसार नमक, आधा कप छाछ, आप दही भी डाल सकते हैं। फिर शिमला मिर्च के पानी को थोड़ा-थोड़ा डालकर आटा गूंद लेंगे और इसे ढककर आधे घंटे के लिए रख देंगे। हमारी सब्जी भी बनकर तैयार है। इसे पकने के लिए पाँच मिनट लगे हैं। गैस ऑफ कर देंगे। आधे घंटे के बाद एक चकले में तेल लगा लेंगे। आटे का तीन भाग की हूँ मैं, एक भाग लेंगे और इसे चपाती की तरह गोल बेल लेंगे। बेलने के लिए सूखे आटे की जगह पर तेल का इस्तेमाल करेंगे तो बनाने में ज़्यादा आसानी होगी और हमें ज़्यादा पतला नहीं बेलना है, थोड़ा मोटा ही रखना है। बेल लेने के बाद हमारी जो सब्जी हमने पकाया उसे लेंगे, बीच में रखेंगे, थोड़ा सा गैप छोड़कर चारों ओर से इस तरह से फैला लेंगे। फिर बीच में एक छेद करके दोनों हाथों की सहायता से इस तरह से रोल करेंगे। स्टार्टिंग में थोड़ी कठिनाई होगी लेकिन इसे आसानी से बाद में रोल कर सकते हैं। इस तरह से रोल कर लेंगे और फिर चाकू की सहायता से एक से डेढ़ इंच का गैप देकर इसे कट कर लेंगे। इस तरह से कट करने के बाद में किनारों से इस तरह से दबाते हुए हमें शेप दे देना है। इस तरह से सारे पीसेस को हम किनारों से इस तरह से सील कर देंगे। अब एक तवे पर एक चम्मच तेल डाल रही हूँ। तेल गरम होने के बाद में एक एक करके पीसेस को डालना है। एक बार में जितने आए उतने डालकर हमें पकाना है। आधे से एक मिनट में एक तरफ से फ्राई हो जाएंगे। फिर इन्हें पलट लेंगे, दोनों तरफ से पका लेंगे। इसी तरह से सारे पीसेस को पका लेंगे। ये खाने में बहुत ही टेस्टी है, बच्चों को बहुत पसंद आते हैं। आप भी अपने बच्चों के लिए इसे ज़रूर बनाइए। धन्यवाद। जय हिंद।